फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। फिर क्या चलते हैं किचन की तरफ। दिवाली आ चुकी है तो पूड़ियाँ और aloo ki sabji तो बनती ही है। तो ये मैंने पौन के जी आलू लिए थे, इनको मैंने गैस ऑन करके कुकर में धुल के चढ़ा दिया है। अब कम से कम इसमें दो तीन विसल आने तक इसको पका लेंगे। आलू को हमें ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, बस इतना कि आसानी से आपके आलू मैश हो जाए, बस इतना ही करना है। ओवर कुक आलू होने से सब्जी का टेस्ट थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है, इसलिए हम इनको ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। तो एक बिसल आ गई है, दूसरी बिसल आने का इंतज़ार करते हैं। दूसरी बिसल भी आ गई थी, गैस को ऑफ कर दिया है। इधर हम मसाला बना लेते हैं। तो इधर मैंने कम से कम चार प्याज को पहले से ही छील के धुल लिया था। तो अब इनको मिक्सी जार में ही मैं कट कर लेती हूँ। ये मैंने मीडियम साइज़ की प्याज ली है, चार प्याज ली हैं। आलू टमाटर की अगर सब्जी बना रहे हैं तो उसमें प्याज की थोड़ी सी मात्रा को ज़्यादा सा रखेंगे, थोड़ी सी, तो इससे हमारे आलू टमाटर की सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी। यकीन मानिए, अगर आपने इस दिवाली बना ली तो आप पनीर खाना ही भूल जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने चार प्याज को कट कर दिया है। अब मैंने बड़े बड़े कम से कम सात आठ लहसुन की कलियाँ ली हैं, देखिए बड़ी बड़ी ली हैं, इनको भी इसी में डाल देंगे। दो तीन हरी मिर्च ली हैं, इनको भी डाल देंगे। और आधे इंच मैंने अदरक ली है, अदरक को भी मैं दो पीसेस में कट करेंगे, दो तीन पीसों में, और इसको डाल देंगे। अब इसका एक पेस्ट बना के हम तैयार कर लेंगे। मिक्सी जार में पेस्ट बन के हमारा तैयार हो गया है। इधर हमारे आलू भी ठंडे हो गए थे, तो ढक्कन निकाल के देख लेते हैं कुकर का। देखिए आलू हमारे अच्छे से गल गए, देखिए बिल्कुल अच्छे से गले हैं, ज़्यादा इनको मैंने नहीं गलाया। अब इनको छील लेंगे और इनको हाथों से ही फोड़ लेंगे। इसको आपको छुरी से बिल्कुल नहीं काटना है। हाथों से जब हम मैश करेंगे तो आलू का एक अलग सा ही टेस्ट आता है सब्जी में, तो हम हाथों से ही मैश करेंगे और इसके थोड़े चंक्स छोटे कर देंगे, थोड़े चंक्स इसके मोटे कर देंगे। बिल्कुल आपको बारीक नहीं करना है, छोटे बड़े चंक्स रखना है। इससे aloo ki sabji का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और आलू टमाटर की सब्जी अगर आपने इस तरीके से बना ली तो यकीन मानिए आप कोई भी त्यौहार होगा तो आप इसी सब्जी को ट्राई करेंगे बार बार। और यकीन मैं अपनी गारंटी से कह रही हूँ कि सब्जी बहुत टेस्टी बनती है अगर आपने मेरे ट्रिक से बना ली। तो ये मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इनको भी मैंने पहले से ही वॉश कर लिया था। अब इसकी आइज़ को निकाल देंगे और इसको थोड़े से बड़े बड़े पीसेस में कट कर लेंगे। टमाटरों को हमें छोटे पीसेस में नहीं कट करना है, क्योंकि जब आलू टमाटर की हम सब्जी बना रहे हैं तो आलू टमाटर जो है हमारे टमाटर थोड़े से बड़े होने चाहिए, जो सब्जी में दिखे और मुँह में आए तो एक अच्छा फील हो। तो आलू टमाटर जो है हमारे थोड़े से मैंने देखिए बड़े पीसेस के कट करे हैं, कम से कम एक टमाटर के मैंने आठ नौ पीसेस करे हैं। देखिए दो पीसेस कर लिए हैं। अब इसके मैं देखिए कम से कम छः पीसेस मैंने कर लिए, छः पाँच। अब इसके भी ऐसे ही कर लूँगी तो पूरे टमाटर के आपके लमसम दस पीसेस हो जाएँगे। तो इससे ज़्यादा छोटे बड़े नहीं करने हैं। अगर बड़े हो तो आपको थोड़े पीसेस की मात्रा बढ़ा देनी। तो इस तरीके से कट कर लिए हैं। अब हमने गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई जब अच्छी सी हो गई है तब हम इसमें ऑयल लगा देंगे। आप जिस ऑयल में सब्ज़ी खाना पसंद करते हैं उस ऑयल में बना सकते हैं। तो इसमें मैं आधे छोटे चम्मच मैंने सूखा धनिया डाल दिया है, आधे चम्मच हम जीरा डाल देंगे और दो तेज़पात के पत्ते डाल देंगे। अब इनको बहुत अच्छे से होने देंगे। जब जी और थोड़ी सी मैंने एक पिंच अद हींग डाल दी है। इससे हमारे आलू टमाटर की सब्ज़ी में बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो जीरा, धनिया, तेज़पात के पत्ता और हींग ये अच्छे से हो गया था। तो हमने जो लहसुन प्याज के पेस्ट को बना के रखा है उस पेस्ट को हम पूरा ही डाल देंगे। पेस्ट को बिल्कुल भी नहीं बचाना है क्योंकि लहसुन प्याज की मात्रा को थोड़ा सा हम बढ़ा के ही डालेंगे। इससे आलू टमाटर में हमारा बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो मैं पूरा पेस्ट डाल दूँगी और ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल देंगे। इससे मसाला हमारा जलेगा भी नहीं और प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। मसाले हम बाद में डालेंगे, पहले हम अपने इस पेस्ट को अच्छे से भून लेंगे। कम से कम दो मिनट तक इस पेस्ट को ऐसे ही हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे और भूनते रहेंगे, क्योंकि हमारा मसाला बहुत अच्छे से भूनना चाहिए जिससे आलू टमाटर की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनके तैयार हो। आप लोग वीडियो को फुल वॉच करना, इससे आपको पता चल पाएगा कि ये आलू टमाटर की सब्ज़ी मैंने कैसी बनाई है। तो ये मैंने टमाटर कट करके रखे थे, इन टमाटरों को भी डाल देंगे। अब इन टमाटरों को भी इसी प्याज में थोड़ा सा भून लेंगे। तो प्याज भी भुन गई है, टमाटर भी भुन गए। इधर हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। तो ये मैंने आधी कटोरी थोड़ा सा खट्टा दही लिया है, इसमें एक छोटे चम्मच मैंने हल्दी डाल देंगे पिसी हुई, और एक चम्मच हम पिसी हुई मिर्च डाल देंगे और एक चम्मच पिसा हुआ धनिया डाल देंगे। तो ये आधे आधे चम्मच करके मैंने दो बार में डाला है, तो पूरा एक चम्मच भर के धनिया हो गया था। अब इसको दही में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये मसाला हमारा बनके तैयार हो गया है। लेकिन अच्छे से दही में हम इसको मसाले को मिक्स कर देंगे, यानी कि फेंट देंगे, जिससे मसाला हमारा दही में बहुत अच्छे से फिट जाएगा। तो दही और मसाले एक समान हो जाएँगे। तो इस तरीके से मसाले को हम तैयार कर लेंगे। तो मसाला हमारा एक तैयार तैयार हो गया, इसको एक साइड रख देते हैं और प्याज और टमाटर को चेक कर लेते हैं। तो प्याज टमाटर को भूनते हुए अभी दो ढाई मिनट का समय हो गया है। देखिए पानी बिल्कुल नहीं रहा है, टमाटर भी हल्के हल्के सॉफ्ट हो गए हैं, प्याज भी हमारी अच्छे से भुन गई है। अब इस मसाले को डाल देंगे और इस मसाले में हमने दही का यूज़ किया है, तो इस मसाले को हम कंटिन्यू ऐसे ही चलाते रहेंगे। ऐसे ही मसाले को हमें नहीं छोड़ना है, ऐसे ही चलाते रहना है। इससे मसाला हमारा जलेगा भी नहीं और दही डाला है तो हमारा मसाला दही जो फट जाता है वो फटेगा नहीं। अगर हम चलाना छोड़ देंगे तो थोड़ी दही की मात्रा हमारी जो क्वांटिटी है वो फट जाएगी, यानी कि दही फट जाएगा। इसीलिए आपको इसे ऐसे ही चलाते जाना है। देखिए अब अच्छा सा खौल आ गया है मसाला, यानी कि तेल ऊपर आ गया, भुन गया है। तब इसमें मैंने क्रश करके कस्तूरी मेथी डाल दी है। कस्तूरी मेथी को मैंने भून के और क्रश करके डाला, इससे सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो भाई अभी से ही मस, पूरे मसाले की पूरे घर में खुशबू दौड़ रही थी, तो यकीन मानिए बनने के बाद इस सब्जी का क्या लाजवाब बनेगी बिल्कुल। तो अब हम नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार।
अब इसे मसाले को देखते ही मुँह में पानी आ रहा था, इतना अच्छी खुशबू आ रही थी भुनने के बाद। तो आप सोचिए पूरी बनने के बाद सब्ज़ी में कितना बढ़िया टेस्ट होगा। तो इस दिवाली आप पनीर को भूल जाइए और इस आलू टमाटर की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करना। तो मैं ये पूड़ियाँ और आलू टमाटर की सब्ज़ी जो बना रही हूँ तो इस दिवाली आप ज़रूर ज़रूर बनाना और इस पूरी वीडियो को फुल वॉच करना। तो आधे चम्मच मैंने ये गरम मसाला डाल दिया है। इस गरम मसाले में मैंने होममेड बनाया है तो सब कुछ है। लौंग, जायफल, जावित्री, ये सब कुछ इस गरम मसाले में है तो ये होममेड गरम मसाला तो आधे चम्मच इसको डाल देंगे। तो मसाला देखिए बहुत अच्छे से भुन गया है, बिल्कुल पानी भी नहीं रहा है और खुशबू भी बहुत अच्छी सी आ रही है। टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और मसाला ने बहुत अच्छे से भुन के तैयार हो गया है। अब हमने अपने आलूओं को मैश करके रखा है तो अब इन आलूओं को डाल देंगे। तो मसाला हमें बहुत अच्छे से भून लेना है, तभी हम अपने आलूओं को डालेंगे। तो देखिए जो आलू मैंने हाथों से मैश करे हैं, आपको हाथों से ही मैश करना है, छुरी का यूज़ नहीं करना है, इससे सब्ज़ी में एक अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो अब इन आलूओं को मसाले में थोड़ा सा चला लेंगे आधे मिनट तक उलट पलट करके बहुत अच्छे से अपने आलूओं को मसाले में मिला देंगे। अब इस, आप जैसी ग्रेवी खाना पसंद करते हैं वैसे ही आप पानी लगा दीजिए। अभी थोड़ा पानी सही लगा देंगे, खौल आने के बाद ये सब्ज़ी अपने आप ही गाढ़ी हो जाएगी, क्योंकि हमने आलूओं को छोटे बड़ा मैश करा है तो उससे हमारा गाढ़ापन भी आ जाएगा और मसाला भी हमने सही से डाला है, तो ये सब्ज़ी अपने आप ही गाढ़ी हो जाएगी। तो अब इसको देखिए कितनी बढ़िया अभी से इसका टेक्सचर आया है और बनने के बाद कितनी अच्छी बन के तैयार होगी। तो इसको ऐसे ही बस इतना ही पानी देंगे और इसको लिड लगा के इसको खौल आने देंगे। तो खौल आने में ज़्यादा नहीं समय लगेगा क्योंकि मसाला भी अच्छे से भुना हुआ है और टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो पाँच मिनट में ये सब्ज़ी हमारी खौल आने पे तैयार हो जाएगी। तो अच्छे से मैंने चला दी है और आपके सामने देखिए अभी से ही इसकी ग्रेवी में कितना बढ़िया कलर और टेस्ट आया है। तो बनने के बाद ये बहुत टेस्टी बनके तैयार हो जाएगी। तो अब इसकी लिड लगा देंगे और इसको पाँच छः मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। लिड हमने लगा दी है। अब पाँच मिनट के लिए मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी। पाँच मिनट के बाद जब मैंने अपनी सब्ज़ी चेक करी है तो देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। बनी ना यम्मी सब्ज़ी, बिल्कुल अपने आप ही देखिए कितनी गाढ़ी सब्ज़ी हो गई, बिल्कुल लटपट सब्ज़ी है, पानी बिल्कुल भी अलग नहीं है। तो ये आलू टमाटर की यम्मी सब्ज़ी जब मैंने अपने घर पे सबको खिलाई तो यकीन मानिए सब बहुत तारीफ़ कर रहे थे, जिसमें मेरे बेटे को सब्ज़ी बहुत पसंद आई थी। ऊपर से हम हरा धनिया डाल देंगे तो यम्मी से आलू टमाटर की सब्ज़ी मेरी बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। पूरे घर में ही बिल्कुल खुशबू भी दौड़ रही थी। बच्चों ने ये सब्ज़ी बहुत बहुत पसंद की थी। कह रहे थे मम्मी आप इस दिवाली इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइएगा पूड़ियों से, तो मज़ा ही आ जाएगा। और ये आलू टमाटर की सब्जी हो और हम पूड़ियाँ ना बनाएँ तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो इस आलू टमाटर के साथ पूड़ियाँ तो बनती हैं और पूड़ियाँ भी बिल्कुल मैं एक अलग तरीके से आपको बनाना दिखाऊँ बताऊँगी जैसे अगर आपने मेरे तरीके से पूड़ियाँ बना ली तो यकीन मानिए ये पूड़ियाँ इतनी सॉफ्ट थी और खाने में इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा था। तो आलू टमाटर की सब्जी बनके तो रेडी हो गई, इसको एक साइड रख देते हैं। अब हम अपने पूड़ियों का आटा लगा लेते हैं। तो ये अगर आपने मात्रा में देखेंगे तो ये आधा केजी आटा होगा और वैसे दो बड़े बाउल होगा। तो इसको मैंने छान के तसले में कर लिया है। ये मैंने कुटी हुई मिर्च डाल दी, कम से कम एक छोटे चम्मच। और ये कस्तूरी मेथी ली है, ये भी दो चम्मच है, इसको भी मैंने भून के क्रश करके डाला है। हरा धनिया डाल देंगे। अब इसमें हरा धनिया डालने के बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो नमक हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमें सब्जी से खानी है पूड़ियाँ, तो थोड़ा सा नमक डालना है। अब इसमें फ्रेश बिल्कुल मलाई लेंगे, मलाई हम ताज़ी ही लेंगे, पुरानी मलाई का यूज़ नहीं करना है। कम से कम ये दो तीन चम्मच मलाई है, तो ये पूरी मलाई हम इसमें डाल देंगे और पूरी पूड़ियों में टेस्ट इसी का आएगा। यकीन मानिए ये पूड़ियाँ मुझे बहुत पसंद आती हैं। जब भी मैं मलाई डाल के आटे को गूँथती हूँ तो ये पूड़ियाँ बहुत टेस्टी बन के तैयार होती हैं। अब हाथों से मैं बहुत अच्छे से मलाई को और मसाले को आटे में मिक्स कर देंगे। तो उंगलियों की सहायता से अब धीरे धीरे हम अपने आटे में बहुत अच्छे से सबको मिक्स कर देंगे। और ये पूड़ियाँ बहुत मुलायम रहती हैं। आप ये कितने दिन भी रख लें, अगर एक दो दिन भी, तो भी ये पूड़ियाँ मुलायम बनी रहती हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और बिल्कुल जैसे हम पूड़ियों का डो लगाते हैं वैसा ही डो लगा के तैयार कर लेंगे। बिल्कुल हमें रोटियों का डो नहीं लगाना है, पूड़ियों की तरह डो लगा के तैयार कर लेना है। तो इस तरीके से मेरा डो बन के तैयार हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया डो बना है। तो ऐसा ही मैंने बिल्कुल पूड़ियों का डो बिल्कुल परफेक्ट डो लगा के तैयार कर लिया है। इसको एक दो मिनट मैंने रेस्ट के लिए भी छोड़ना है, जिससे पूड़ियाँ बहुत मुलायम बन के तैयार हो जाएंगी। तो अब इसको भी एक रुमाल ढक देंगे और दो तीन मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो इससे हमारे आटे में बहुत अच्छी सी चिकनावट आ जाएगी। तो कम से कम तीन मिनट हो गए थे तब मैंने अपने आटे को चेक किया तो आटा बहुत अच्छा सा सॉफ्ट हो गया था, बहुत अच्छा सा बनके तैयार हो गया था। अब एक बड़ा सा पेड़ा काट लिया है। अब इसकी लंबी लंबी हम कर लेंगे और इसकी लोइयाँ कट कर लेंगे। देखिए एक साइज़ की हम लोइयाँ कट कर लेंगे। तो ऐसे ही हमने लोइयाँ सारी एक साइज़ की निकाल ली हैं। देखिए पाटे पे मैं एक साइज़ के आटे को तोड़ती जा रही हूँ और रखती जा रही हूँ। अब दोनों हाथों की हथेलियों का यूज़ करेंगे, आटे को बीच में रखेंगे और हाथों से बहुत अच्छे से रगड़ लगा के लोइयाँ बनाएंगे। इससे आटे में अगर कोई चिकनावट आनी होगी वो भी आ जाए, यानी कि फटाफटा आटा बिल्कुल नहीं रहेगा। हाथों की सहायता से मैं लोइयाँ मैंने चिकना के बना के तैयार कर ली थी। अब एक पूड़ी मैं ऑयल लगा के आपके सामने बेल रही हूँ, कितनी बढ़िया पूड़ी बेल रही है। और पूड़ी को जब भी बेलें किनारियों से बेलें, इससे पूड़ी हमारी बहुत अच्छे से बिल के तैयार भी होती है, फूली फूली बन के तैयार होती है। तो वन बाई वन मैं सारी पूड़ियाँ ऐसे ही बेल के तैयार कर लूँगी। तो देखिए कितनी बढ़िया मेरी पूड़ियाँ बिल रही हैं, बिल्कुल एक समान। और ये पूड़ियाँ बहुत अच्छी लगती हैं। आप प्लेन पूड़ियों से इन पूड़ियों को ज़रूर ट्राई करना इस त्यौहार पे, यानी कि इस दिवाली पे सबको आनंद ही आ जाएगा। आपके घर वाले भी तारीफ़ करेंगे और अगर आपने किसी मेहमान को भी खिला दी तब भी वो आपसे पूछेंगे कि आपने ये पूड़ियाँ और आलू टमाटर की सब्जी कैसे बनाई है। तो अब हमने गैस ऑन करके कढ़ाई रख दी, ऑयल अच्छे से हो गया है। अब हम अपनी पूड़ियाँ डाल देते हैं।
देखिए वन बाई वन ऐसे ही पूड़ियाँ सेकेंगे। देखिए कितनी फूली फूली पूड़ियाँ बनके हमारी तैयार होंगी। हो सकता है एक आध ना फूले, लेकिन हमारी सारी पूड़ियाँ फूले फूली तैयार हो जाएँगी। और ऑयल की, ऑयल का जो टेम्परेचर है वो हमें सही से कर लेना है, तभी तभी हमारी पूड़ियाँ फूली फूली तैयार होंगी। देखिए कितनी बढ़िया पूड़ी बनी है, कलर भी अच्छा आया है और फूल के बिल्कुल तैयार अच्छे से हो गई है। अब एक पूड़ी मैं और, और डाल के आपको दिखा देती हूँ कितनी बढ़िया पूड़ी बनेगी ये भी मेरी। और ऊपर से हम थोड़ा सा जो ऑयल है उसको ऊपर डाल देंगे तो बहुत अच्छे से पूड़ी हमारी फूल जाएगी। देखिए ये भी बिल्कुल गुब्बारे जैसी फूल गई है। तो बनी ना, देखने में भी अम्मी, खाने में भी अम्मी और बन भी बहुत अच्छे से गई हैं। तो इन पूड़ियों को बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। आप प्लेन पूड़ियों की जगह इन पूड़ियों को ज़रूर बनाइएगा और इस दिवाली इन पूड़ियों को ज़रूर इंजॉय करना मेरे कहने से। और पूड़ियों में एक टेस्ट अलग सा ही होता है, आप मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करना। तो देखिए कितनी बढ़िया फूली फूली पूड़ियाँ बन के तैयार हो रही हैं। इसीलिए मैं आपके साथ तीन चार पूड़ियाँ शेयर कर रही हूँ, एक पूड़ी नहीं कि एक पूड़ी दिखाई और बंद कर दी, इसीलिए कि आप खुद अपनी आंखों से देखें कि कितनी अच्छी पूड़ियाँ बनके तैयार हो रही हैं। तो आप बताना कि आपने इस तरीके की पूड़ियाँ कभी बनाई हैं? मैं अपने घर पे कभी-कभी त्यौहार होते हैं या वैसे बच्चों के बर्थडे वगैरह पे बनाती रहती हूँ, तभी मैंने कहा आपके साथ भी पूड़ियाँ शेयर की जाए, तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो कितनी बढ़िया पूड़ियाँ बन के तैयार हुई हैं, बिल्कुल फूली फूली पूड़ियाँ बनती जा रही हैं। तो इसी तरीके से मैं सारी पूड़ियाँ आपको बना लूँगी। तो आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को दबा के रखना और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करना। और इस दिवाली इस आलू टमाटर की सब्ज़ी और इन पूड़ियों को ज़रूर ट्राई करना। ट्राई करने के बाद, खाने के बाद मुझे कमेंट्स करके बताना कि आपको कैसी लगी है, क्योंकि हम कभी भी कोई वीडियो डालते तो उसको पहले हम ही ट्राई कर लेते कि हमें अगर पसंद आ रही है तो हमारी यूट्यूब फैमिली को भी ज़रूर पसंद आएगी। तो आप सबको से बस मेरा यही निवेदन है कि आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वॉच कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो एक लाइक तो आप सबका बनता है और एक एक बार आप सब मेरी वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो कैसी लगी आपको ये फूली फूली पूड़ियाँ? भाई मुझे तो बहुत बढ़िया लग रही हैं, देखने में भी बढ़िया, खाने में भी बढ़िया और सबकी तारीफ़ भी पा रही हूँ। तो आप भी इसी इसी ट्रिक को अपनाइएगा और सबकी तारीफ़ पाइएगा। तो कितनी बढ़िया पूड़ियाँ बन रही है ना फूली फूली। तो पूड़ियाँ तो मेरी बन गई हैं, अब मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है फूली फूली पूड़ियाँ। देखिए बिल्कुल गुब्बारे जैसी पूड़ियाँ फूलती जा रही, देखने में भी अम्मी और खाने में देखते ही आ रहा है ना मुंह में पानी। तो आज आप इस इन आलू पूड़ी को ज़रूर ट्राई करना।
देखिए, ये भी पूड़ी बिल्कुल फूली बन के तैयार हो गई है। तो सारी पूड़ियाँ मैंने ऐसे ही बना के तैयार कर ली हैं। तो देखो कितनी बढ़िया पूड़ी बनी है, बिल्कुल। आप इसको थोड़ा खराब ही सेकेंगे तब भी ये पूड़ियाँ बहुत अच्छी लगती हैं और आप अपने अकॉर्डिंग भी सेकेंगे, जैसी आप सेकते हैं वैसी सेकेंगे तब भी। देखिए, पास से भी दिखा देती हूँ कितनी बढ़िया पूड़ी बन के तैयार हुई है। बिल्कुल यम्मी सी, बिल्कुल देखने में भी अच्छी, खाने में। अब हम आलू टमाटर की सब्ज़ी भी लगा देते हैं, फिर इनको हम इंजॉय करते हैं। तो आलू टमाटर की यम्मी सी सब्ज़ी भी आपको पास से दिखा देते हैं कि कितनी बढ़िया बनी है। तो ये पूड़ी और आलू टमाटर की सब्ज़ी भैया खा के हमारे घर में सबको आनंद आ गया, सबको बहुत पसंद आई थी। तो अगर आज आपको मेरी मसाला पूड़ी और आलू टमाटर की अच्छी सी सब्ज़ी, यानी कि बिल्कुल बढ़िया वाली सब्ज़ी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप सब मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। और इस वीडियो को बनाने के, देखने के बाद आप ज़रूर इसको ट्राई करना और फिर मुझे बताना कमेंट्स करके कि आपको पूड़ी कैसी लगी और आलू टमाटर की सब्ज़ी कैसी लगी। तो आपके घर में जो सामान है आपके पास, उसी सामान से आसान तरीके से आप ये थाली बना सकते हैं। तो आलू टमाटर की सब्ज़ी और पूड़ी आप जल्दी से अपने किचन में दौड़ जाइए दिवाली पे और बना के इंजॉय कीजिए। तोड़ के भी दिखा रही हूँ और आपको हाथों से भी दिखा रही हूँ, बिल्कुल मुलायम। इसको आप अगर एक दो दिन रख भी देंगे तो अब ये पूड़ियाँ बिल्कुल ही ऐसे ही सॉफ्ट बनी रहेंगी। तो मैं तो चलती हूँ खाने के लिए, मुझे तो खा के बिल्कुल आनंद आ गया। तो आप सब लोग भी इनको खाइए और बनाइए। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। Thanks for watching, like और सब्सक्राइब और इन पूड़ी और आलू टमाटर को इंजॉय कीजिए। बाय, टेक केयर और अपना ध्यान रखिए। Bye bye.